बाता एलाओ एबरीवान बेर बेरे गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सभी और आज की वीडियो की स्टार्टिंग जो है हो रही है ब्रेकफ़स्ट से तो आज मैंने ब्रेकफ़स्ट में बनाये थे अलू के टोस्ट और यहां पर मैंने क्या बनाये थे यह नहाने गई होई थी और नाश्ता हो गया रहा है करने के बाद मुझे फ्रिज की जो मेरी बास्केटी वो ग्लीन करने थी कि वो बिल्कुल खाली हो चुकी है सिर्फ अद्रकद्रक एक ही चीजस में पड़ी थी सबजियां बिल्कुल ही सारी खतम हो गई है और यह खाली तो गर दिया है लेकिन खाल खाओगे नहीं यह खाओगे नहीं तो क्या खाओगे तो पता नहीं पता नहीं यह कैसी जवाब है मतलब पता नहीं सबके घर में यह से जवाब होते हैं सिर्फ मेरे लिए ही होते हैं और जिब कुछ अपनी मर्जी से बनाओ तो फिर वो अच्छा नहीं है पता नहीं वो चीज दुनिया में है कौन से और यहां पर मेरे न मैंने शील लगाती थी और मशीन लगाने का काम ना मैं मतलब जिस दिन भी मुझे लगानी होती है तीन या चार चारे में चोथे दिन लगाती हूँ तो मैं पहले ही लगा देती हूं मतलब साथ-साथ काम चलता रहता है और आप यह सोच रहे होगा यह परपल वाली साड़ी तो कभी पहने नहीं देखी तो यह साड़ी मैंने उस दिन पहनी थी चार तरिक को सुरी तीन को या चार को मैंने कोई जब वीडियो नहीं डाला था उस दिन नेक्स टाइम जब पहनूंगी तो जरूर दिखेगी आपको और उस दिन मैं भी सोच रही थी मेरा कोई ऐसा प्लान नहीं था कि मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी लेकिन एक तमसे पतानी अचानक से मुझे क्या हुआ मेरा मन हुआ कि नहीं आर आज मैं नहीं कर रही कभी कभी होता है ना रेस्ट लेने का मन कर जाता है तो यहां पर मेरे कप्टे साथ साथ जो धूलते जा रहे थे उनको मैं साथ साथ मशीन में ड्रायर करकर के डालती जा रही थी क्योंकि पता है धूप बहुत तेज निकलती आज ये लेटी उठाता सोकी भी तो आज कल इसको रहा थोड़ा टब में नहाने का भी भाहम सा हो रहा है और गर्मियों में इस तरह से नहाती ही है हमारे यह तो आधा साथ पानी करके जैसे रखतो और बस खुदी-खुद नहाता रहेगा बस जिस दिन मुझे मतलब नहलाना ह एक दिन ऐसे नहला देती हूं एक दिन रगड के नहला देती हूं तो मैं बात्रूम में नहलाती हूं अंदर और अब भी वह बिल्कुल उठने का नाम नहीं ले रहा है तो मुझे लिए चलो अब मैं उसके पास भी कब तक खड़ी रहती हूं अपना यह चीनी आई थी तो म महीने चल जाएगी क्योंकि ना कोई ज्यादा चाय पीता है ना कोई ज्यादा बस निश्चे के दूद में डलती है और चीनी चाय में बहुत हलकी पीते हम बहुत ही ज्यादा और मीठा जीटा तो वैसे ही खाने में किसी को पसंद नहीं होता आज कल तो यह स्टोर करने के ब जो कि मैंने सोचा है तो आप लोगों के साथ तो शेयर करूंगी आप जानते हो जो भी करूंगी जैसा भी बनेगा वो जरूर आपको बताऊंगी तो यहां निश्चे को रेडी कर देने के बाद मैं कडाई रख लिया अपनी कडाई में तेल गरम होते ही मैंने जीरा और हीं टाल दिया है तेल में से धुआ निकल ने दिया है थोड़ा हलका गरम किया है तेल को फिर मैंने सिम पे कर दिया था गरम करके और यहां पर यह चोटे साइज में कटे हुए मैंने प्यास डाल दिया है एक प्यास था मेरा मीडियम से साइज का उसको मतलब काट लिया था बार वो मैंने इसमें डाल दी है और मुझे इसको डालने के बाद नहीं एक बात याद आई जब लास्ट टाइम मैंने ये सुकी साबत लाल मेर्स डाले थी शायद छोले में तब मुझे किसी ने कमेंट किया कि बेवकुफ इसकी वो तोड लेती उपर की डंडी तो तुझे के अकल नाव की चीज नहीं है तो वो ऐसा जरूरी नहीं होता कि आप वो तोड के ही इसमें डालो ऐसे भी डाल सकते हो उसको इसकी टूटी होई थी इसकी मैंने खुद से नहीं तोड़ी है और मसालों में मैंने यहाँ पर डाल गया था सेन्या मिर्च हलदी ऑर एक मिनट उनको भूनने के बाद फिर मैंने टॉमय टमाटर डाल दिया ही प्यास मेरा एक था Magna P下去 ओ प्याज में डीबर से teeth नहीं टुझात जैसे डबन तमाटर असंप्याऊ ब्यास win a जर्ड़ी ले दो जब देना है बिलकूल और यह जो मैंने डाली है काश्मेरी, लाल, मिर्च यह ओप्सनल है अगर आपको कलर अच्छा सा चाहिए तो आप डाल सकते हो क्योंकि कहते हैं कि खाना पहले आखो़ से खाया जाता है मूह में ढात महीं जाता है तो कलर अच्छा होना चीए अच्छा होना चाहिए और यहां पर बिल्कुल अच्छी तरह से मेरा मसाला जो है ठककर जो मैंने छोड़ा था बिल्कुल पक चुका है और यह मैंने इसमें डाल दिया खीरा क्योंकि मैंने बता है ना आपको मेरे पास कोई सब्जी नी थी बस अद्रक और खीरा और प्याज आलो बस यह तीन-चार चीज़े थी वैसे वाली कोई सब्जी नी थी जैसे गोबी मटर स्ट्राइब की कि मैं कुछ भी बना लू तो खीरे को कट करके चोटे-चोटे पीसेज में और डाल दिया है छिलका नहीं उतारा है मैंने खीरे का अगर आप चाहो तो आप उतार सकते कि मत उतारना अच्छा लगता है इसी तरह से क्योंकि सब्जी बहुद टेस्टी बनी थी खीरे को इसमें एक-दो मिनिट के लिए इसी के अंदर रहने दिया मैंने इसी में भून लिया है और अब मैंने इसमें डाल दिया है पानी और मैंने सब्जी ना तरी वाली नी तो एक खीर में आप कह सकते हो आदा गिलासी करीब पानी डालाओगा ज्यादा नहीं डाला था मैंने और पानी डालने के बाद भी यह डखकन लगा कर छोड़ा था और आप देख सकते हो कितना अच्छा अच्छा रहा रहा है यार मतलब बहुत बहुत टेस्टी सब्जी हो कुछ भी बना के रख देगी और शाम होते होते हैं सब्जी भी ले आए थे शाम तो कर अभी नहीं होई थी दोपैर में मैंने वह सब्जी बनाई थी दोपैर के मतलब लंच में तो उसके बाद सब्जी वाला आया होगा कोई यह बाहर गए हो थे दूद लेने तो वहीं से सारे सब्जियां लेते हो आये थे दन्या भी देखो कितना सारा है मतलब ले तो आओ लेकर इसको फिर साफ करना थोड़ा जंचट सा लगता है और टिंडे लेकर आए हैं इनसे कोई पूछे मतलब टिंडे खाने के नाम पे तो ना तो फिर तुम लेकर क्यों आते हो यह समझ कितना गुंदा हो गया है कितने मतलब तो मुझे लगता है इनको दुबारा मुझे क्लीन करना पड़ेगा तो चलो देख लो एक बार सब्जी बिल्कुल थोड़ी सी बनी है सिर्फ आप कह सकते हो कि सुखी सब्जी की तरह ही मिलेगी सबको तीन इस्सों में मुझे मम्मे को कि फ्रिज में भी एक बार कपड़ा मार दू तो अभी जब मैं सब्जी उसमें लगाने की सोची ने मैंने की चलो भी सब्जी लगाती हूं तब मुझे लगा अरे पहले फ्रिज तो साफ करिया हूं उसकी बाद ही तो मतलब मैं अबी एक दम अपने काम कोई करने से अगर आपको सब्जी अच्छी लगी तो ट्राइज जरूर करना देखने में अच्छी लग रही थी आपको और खाने में मैं बता देती हूं सच में बहुत टेस्टी थी और अगर आप में से कोई बनाता है खीरे की सब्जी तो वह भी मुझे बताना और नहीं बनाते हो तो देखने में बहुत अच्छा लगता है लेकिन हाँ बनाने में भी अच्छा लगता है मुझे तो लेकिन हाँ खाने वालों को नहीं अच्छी लगती बहीं पता नहीं क्यों एक दोबार टिंडे बन जाओ सीजन में उसके बाद ऐसा बोरियत सी मैसूस होती है कि हाँ पता नहीं मतलब आफ़त से लगती है कि टिंडे नाम से ही हो जाता है टिंडे नहीं खाने और गोबी में मुझे गेन आती है क्योंकि कीडे आने शुरू हो जाते ना तब अच्छी नहीं लगती है अभी टाइम हो गया है शाम के मतलब की रात के आट बचकर तरेपन मिंट का तो तैयारी बस मैंने भी दिये लगाएं घी डाला है और मुझे एक ही मिली मेरे पास एक्चुली मिली थी चार लेकिन वह निष्चा ने जब मैंने दस मिनट पहले जैसे निकाल के ढूंड के रखी इतनी देर में तो तोड़ तार थी तीन केंडल और सिर्फ एक ही रह गई और पता है क कितना प्यार है यार उस इनसान को हमारे प्राइम मिनिस्टर को कितना लगावए कितना प्याव है अपने देश से मतलब मैं तो शब्दों में भी नहीं वयान कर सकती, उनकी तारीब के लिए मेरे पास तो शब्द भी नहीं है, तो बड़ अच्छा लग रहा है कि कीसे कैसे वो किस तरह से कोशिश करते जा रहे हैं कि किसी तरह बस इस बिमारी से हमारे देश का पीछा चुटे, हम इस महामारी से भ करवाते हैं कि कभी ताली बजवाना कभी थाली बजवाना उस दिन तो ढोल जैसे बजाने शुरू कर दिये लोगों ने आज पता चले कि दियों की जगह पटाक की फोर्ड ने शुरू कर दे क्योंकि अभी पूरी लाइट्स बंद होने वाली है और मैं भी रख देती हूं उनको आया किस-किस ने दिये कैंडल ये सब लगाए और बटाक के फोर्ड़ दे मताई बनी चाहिए वाद क्या काई थी इतनी देर पटाक के भी फोर्ड़ थी है जलो आओ माँ पार बापा बापा है एप दिवाली आई है सब के बंद में बाई है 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 अपर लगा इन बेटी लिगाएगी आपना इसे बोलते हैं जो से जिए जए जो बाइस मता आ मैं ए इसे जो से बोल मोधी को शुननी चाहिए मटा आप जो बाइस प्रम आपा सांगा आप मारे इसे हैं मांन ना कोने ना मारे मारे इसे हैं मां कई दी बंद कर आई हो कर दो हैं ए कर दो गूर को घर साज से हैं मां एहा हैं जाहीं जाहीं जाहिंद जाहिंद बात तरो ना जाहिंद अब टाके छूटेंगे अपर दिवाली कर दी बाई किसी ने ना आज यह था कि सब एक साथ चद पे थे और अपनी चदों पे सब जड़ वे ज्यादा था रास पास की जितने भी थे क्योंकि यह थे लगाए थी बाहर गली में अच्छा लग रही थी तो महां पे इतना अच्छा नहीं लगता दिये देखने में तो बहुत हम तो अपने दिये लगा कि आज वागए नीचे 9 बज कर 11 मिनिट हो गए हैंबी 10 मिनिट तक चाला दिये थे वकार एक आद मिनिट हो सकता हूं पर नीचे घड़ी में टाइम हो बतला दिये तो अब भी लग रहे हैं लेकिन हम नीचे आ गए हैं और हमारे आज सारी सबने लगा रखेते दीए कोई एक आदी घर ऐसा होगा बिलकुल कोई दूर दूर तक एक दो लाइट दिखरी थी हाँ लेकिन बस एक कमी रहेगी स्ट्रीट लाइट बंद करने चाहिए थी क्योंकि वह तो यार गवर्मेंट के हाथ में थी और वह स्ट्रीट लाइट बंद अगर स्ट्रीट लाइट भी बंद हो जाती ना सारी तो बहुत अच्छा लगता और तो और लोगा ने पटा के तो छोड़े ही छोड़े जैसा कि मैं एकसेप्टेशन करके गई थी उपर मैं आपको बता के गई थी कि पता चले लोग उपर पटा के छोड़ने शुरू करते तो सिच में पटा के ही छोड़ रहे थे रंग भी रंगे और वो शेंक भी बज़रे हैं गाउं में और बरतन भी बजाने शुरू कर दिये जो की 22 मार्शी ना उस दिन 22 सारी को जो बोला बरतन बजाने के लिए वो आज भी शुरू कर दिये इनोंने मतलब उस दिन की कमी और उम्मीद करते हैं कि हमारे मोदी जी की कोशिश काम्याब होंगी तो बाई बाई ठेक्यार थेंक्यों सो मच थैंक्स वोचिंग मी घर पर रहिए और सरक्षित रहिए अपना ध्यान रखिए और अपने परिवार का ध्यान रखिए